Hello everyone, my name is Gaurav. जैसा कि आप सबको पता है, हम यहाँ पर चैप्टर नंबर जो नाइन है उसको हम डिस्कस कर रहे हैं और चैप्टर नंबर नाइन के अंदर हमने देखिए इसके लास्ट वाले वीडियो लेक्चर के अंदर हमने कवर अप किया था किसको, स्पेशल सीरीज को, कि स्पेशल सीरीज क्या होती है, उसे कैसे बनाया जा सकता है, और उसके अंदर हम तीनों स्पेशल सीरीज के बारे में डिस्कस कर चुके थे, जिसके अंदर हमने देखा था कि यदि हमारे पास एन नंबर का सम हो तो उस सम को निकालने के बाद हमें जो यहाँ पर सॉल्यूशन मिलता है वो कैसे मिलता है। यदि हम एन स्क्वायर की टर्म को, मतलब एन स्क्वायर की टर्म मतलब यहाँ पर नंबर के स्क्वायर को करते हुए सम करते हैं यहाँ पर नेचुरल नंबर को, तो हमें क्या रिजल्ट मिलता है, और क्यूब करते हैं तब क्या रिजल्ट मिलता है। ये तीनों चीजें हमने देखी थी। और यदि ये वाला वीडियो आपने नहीं देखा है तो प्लीज लास्ट वाले वीडियो लेक्चर को एक बार जाके चेक कर लें, क्योंकि आज हम उसी के बेसिस पे क्वेश्चन करने वाले हैं। एक्सरसाइज नाइन पॉइंट आपका जो फोर है वो प्रॉपरली आपके पास किसके ऊपर है, स्पेशल सीरीज के ऊपर है। तो इसलिए आप क्या करें, पहले प्रीवियस वीडियो देखें, उसके बाद इस वीडियो के अंदर आए ताकि आपको फायदा मिलेगा। और जिन्होंने प्रीवियस वाला वीडियो देख रखा है वो हमारे साथ क्वेश्चन को स्टार्ट करते हैं और देखते हैं कि किस तरह से क्वेश्चंस आते हैं और किस तरह से हमें इनको फेस करना है, राइट। चलिए देखिए क्वेश्चन क्या कह रहा है, यहां पर बात करें तो लिखा है find the sum to n terms of the each of the series. मतलब आपको एन टर्म का जो सॉल्यूशन है, सम का जो सॉल्यूशन है वो आपको देना है यहाँ पर। अब यहां पर क्या बोला गया है, एक्सरसाइज वन टू सेवन तक है, सेवन तक के जितने भी क्वेश्चन है वो आपको देखना है। देखिए पहला क्वेश्चन की बात करूं यहां पर, तो पहला क्वेश्चन दे रखा है यहां पर one into two, two into three, three into four, four into five दे रखा है। पहले हमें क्या बनाना पड़ेगा, इसका एन टर्म बनाना पड़ेगा, क्योंकि देखिए ये यहां तक ही सीरीज दे रखी है, इसके आगे की सीरीज मुझे बनानी पड़ेगी। तो मैं एक काम करता हूं, इसकी एन टर्म की जो सीरीज है वो बना लेता हूं, प्लस अब देखिए यहां पे वन आ रहा है और ये क्या आ रहा है, टू आ रहा है, देन ये टू और थ्री आ रहा है, थ्री और फोर आ रहा है। मतलब आपके पास यहां पर क्या मिल रहा है, एक एन मिल रहा है और एक एन के साथ एन प्लस वन मिल रहा है। तो इसका मतलब क्या हुआ, जरा बात करूं यहां पे आपको मिलेगा n bracket close n plus one मिल रहा है आपको यहां पर, राइट। चलिए अब आपको क्या करना है, इसका सम करना है। यदि मैं यहां पे इसको s बोलता हूं तो समीशन ऑफ मुझे s निकालना है। यदि इस सीरीज को क्या बोलता हूं मैं यहां पर, इस सीरीज का नाम यदि मैं यहां पर s दे देता हूं तो मुझे यहां पर यदि मैंने इसका नाम s दे दिया है तो मुझे क्या करना है, समीशन ऑफ s निकालना है यहां पर, क्लियर। अब समीशन ऑफ s निकालना है तो इसके nth टर्म तक का क्या करना है, मुझे सम करना है। यदि मैं यहां पे बात करूं i is equal to one to n करता हूं और एस एन कर देता हूं तो यहां पे बात बन जाएगी। यहां पे क्या रखेंगे, वन रखेंगे, फिर टू रखेंगे, फिर थ्री रखेंगे, फोर रखेंगे और एन रखेंगे, राइट। यदि मैं इसका कैलकुलेशन निकाल के लेके आऊं तो मुझे क्या निकालना है, summation of S N. S N क्या है, यहां पर बात करें एन एन प्लस वन का मुझे क्या निकालना है, सम निकालना है, जहां पे n is equal to one से लगाकर कहां रखना है, एन तक रखना है। यदि आपको यकीन नहीं है तो इसको अंदर रखिए और चेक कर लीजिए। n is equal to one रखा, और यहाँ पे भी वन रखा, तो वन इंटू कितना हो गया आपके पास यहाँ पर टू हो गया। तो देखिए ये लिखा है वन इंटू टू लिखा है। देन मैं बात करूं यहाँ पर तो देखिए टू रखेंगे तो यहाँ पे क्या आएगा टू, और टू प्लस वन कितना हो जाएगा थ्री, तो ये देखिए टू इंटू थ्री आपके पास है। यदि मैं बात करूं यहाँ पे आपका फोर, तो ये क्या होगा यहाँ पर फोर और यहाँ पे हो जाएगा फाइव, तो यहाँ पे देखिए फोर इंटू फाइव भी लिखा हुआ है। तो इसका मतलब यदि मुझे इसको निकालना है, इसका मतलब मुझे इसको निकालना है, और इन दोनों का मतलब यदि मैं निकालूं, यदि मैं इसकी बात करूं यहां पर, तो ये क्या लिखा हुआ है जरा देखिए यहां पर, ये summation of n is equal to one to n, और यहां पे लिखा है एन स्क्वायर प्लस यहां पर summation of n is equal to आपके पास क्या हो गया वन टू एन, और फिर क्या लिखा है यहां पर एन लिखा है। क्लियर, ये आपके पास लिखा हुआ है यहां पर। ओके क्लियर, बढ़े आगे यहां पर। क्लियर, तो देखिए यहां पर बात करें तो ये क्या लिखा हुआ है यहां पर बात करूं, इसका मतलब तो मुझे पता है, यस इसका मुझे मतलब पता है, और इसका भी मतलब मुझे पता है। ये कहां देखा हमने, लास्ट वाले वीडियो लेक्चर के अंदर, वहां पे हमने देखा था, जो स्पेशल सीरीज देखी थी, तीन स्पेशल सीरीज देखी थी, उन तीन स्पेशल सीरीज में पहले जो सेकंड स्पेशल सीरीज थी वो ये थी, और जो फर्स्ट स्पेशल सीरीज थी वो ये थी। क्लियर, और यदि मैं बात करूं वो क्या लिखा है इधर, समेशन ऑफ एन, और यहां पे एन से लगाकर कहा है एन तक है यहां पर। तो यदि मैं इसकी बात करूं तो ये क्या लिखा है n, n plus one divided by क्या लिखा है यहां पर टू लिखा है। ओके, फिर उसके बाद क्या लगा है, प्लस साइन लगा है। यदि एन स्क्वायर की बात करूं तो क्या लिखा हुआ है यहां पर, तो ये लिखा है एन, एन प्लस वन, और उसके बाद लिखा है टू एन प्लस वन, और डिवाइडेड बाय आपके पास क्या लिखा है यहां पर सिक्स लिखा है। क्लियर, ये आपके पास यहां पे लिखा हुआ है। ओके डन, अब क्या करें, इसका सॉल्यूशन निकाल ले और आंसर आ गया। तो देखिए सॉल्यूशन निकालना है मुझे यहाँ पर, तो देखिए मैं सॉल्यूशन निकालने जा रहा हूँ यहाँ पर। क्या करें, हम इसको सॉल्व करते हैं, मतलब थोड़ा सा इसको आगे सॉल्यूशन देते हैं यहाँ पर। तो मैं क्या कर रहा हूँ, यहाँ पर एलसीएम ले रहा हूँ। एलसीएम कितना आएगा टू और सिक्स का, तो टू और सिक्स का आपके पास एलसीएम आएगा सिक्स। टू और एलसीएम कितना आएगा यहाँ पर सिक्स का एलसीएम आ जाएगा आपके पास सिक्स आ जाएगा यहाँ पर। ओके, उसके बाद बात करें यहाँ पर तो ये हो जाएगा थ्री से मल्टीप्लाई, और इसको कुछ भी करने की जरूरत नहीं है, तो मैं थ्री से मल्टीप्लाई कर देता हूँ यहाँ पर। तो ये हो गया यहाँ पर थ्री एन और यहाँ पे हो गया एन प्लस वन, फिर आपके पास आएगा प्लस साइन। ओके, इधर बात करें तो क्या आएगा एन, एन प्लस वन और क्या आएगा टू एन प्लस वन। तो यहां पर आपके पास आ गया यहाँ पर एन, फिर आ गया एन प्लस वन, फिर आपके पास आ गया यहाँ पर टू एन प्लस वन आ गया। क्लियर समझ आ गया यहाँ पर। ओके, अब क्या करें यहाँ पर इसको और सॉल्व करते हैं, देखिए क्या रिजल्ट मिलता है हमें यहाँ पर। तो देखिए ये मल्टीप्लाई हुआ तो ये हो गया थ्री एन स्क्वायर हो गया, प्लस यहाँ पर हो गया थ्री एन हो गया, प्लस यदि मैं इसकी बात करूँ तो यहाँ पे आएगा एन स्क्वायर प्लस आपके पास हो जाएगा एन, और यहाँ पर ब्रैकेट क्लोज, और यहाँ होगा टू एन प्लस वन, और डिवाइडेड में बात करूँ ये आपके पास कितना है सिक्स है। क्लियर, फिर आएगा यहाँ पर थ्री एन स्क्वायर प्लस आपके पास हो जाएगा यहाँ पर थ्री एन, फिर प्लस साइन, फिर इसको इससे मल्टीप्लाई कराते हैं तो टू एन का क्यूब हो जाएगा।
थ्री और वन कितना हो गया, टू एन वन हो गया थ्री। फिर इसको इधर मल्टीप्लाई करें तो प्लस आपके पास क्या होगा यहाँ पर एन स्क्वायर हो जाएगा। फिर अब इसकी बात करें यहाँ पर तो ये हो गया टू एन स्क्वायर हो गया, प्लस यहाँ पे बात करें एन और डिवाइडेड में आपके पास कितना चल रहा है सिक्स एन। क्लियर। अब देखिए थोड़ा और आगे चले यहाँ पर तो ये स्क्वायर रहा, ये स्क्वायर रहा, ये स्क्वायर रहा, ये स्क्वायर कितना हो गया यहाँ पर बात करें तो ये थ्री और ये हो गया फोर और ये हो गया कितना आपके पास यहाँ पर थ्री और फोर, फोर और फाइव और सिक्स, सिक्स हो गया। तो ये हो गया टू एन की पावर क्यूब प्लस यहाँ पर हो गया सिक्स एन स्क्वायर हो गया यहाँ पर। उसके बाद देखिए ये एन वाला पार्ट ये रहा और इसके बाद ये एन वाला पार्ट ये रहा, तो थ्री और ये हो गया वन और हो गया यहाँ पर कितना हो गया फोर एन हो गया और डिवाइड में आपके पास कितना हो गया सिक्स हो गया और ये आपके पास क्या हो गया फाइनल आंसर हो गया। आई थिंक ये समझ में आ गया होगा किस तरह से करना है। बहुत ही सिंपल क्वेश्चन होते हैं स्पेशल सीरीज के क्वेश्चन के ऊपर। यस, इस तरह से सिंपल सिंपल क्वेश्चन आपको दिखाई देने लगे। आई थिंक क्लियर समझ में आ गया होगा किस तरह से करना है। ओके, बड़े नेक्स्ट क्वेश्चन के ऊपर देखिए, नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। यहाँ पर देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन आपके पास ये रहा, इसमें आपका देखिए क्या लिखा है one into two into three लिखा है, फिर two into three into four लिखा है, फिर फोर इंटू फाइव इंटू लिखा है आपके पास। तो यदि मैं इसको डायरेक्टली लिखूं कि ये मेरे पास क्या है, यहाँ पर बात करें तो ये आपके पास क्या है एस एन है, ये क्या है आपके पास यहाँ पर एस है। तो मैं करना चाहता हूं समीशन ऑफ एस एन करना चाहता हूं, जहां n is equal to one to क्या चलेगा एन चलेगा। और यदि समीशन ऑफ एन की बात करूं तो ये हमें एक टर्म देता है समीशन ऑफ, यहाँ पे बात करें n is equal to one to n देते हैं यहाँ पर, तो ये देता है n bracket close n plus one bracket close n plus two, ये हमें देता है। और यदि आप यहाँ पर चेक भी करेंगे तो देखिए एन की वैल्यू वन रखेंगे तो वन आएगा, देन आपके पास यहाँ पर टू आएगा, देन आपके पास क्या आएगा यहाँ पर थ्री आएगा। इसका मतलब ये क्या है सही है। अब बढ़ते हैं आगे की तरफ यहाँ पर, तो देखिए क्या रिजल्ट मिलता है। यस, रिजल्ट की बात करूं तो क्या मिलता है जरा देखें यहाँ पर। तो ये देखिए इसको इससे मल्टीप्लाई करना है, फिर उसके आगे भी मल्टीप्लाई करना है। तो एक काम करता हूं मल्टीप्लाई के बाद फाइनल रिजल्ट देख लूंगा यहाँ पर। तो ये हो जाएगा एन स्क्वायर प्लस यहाँ पे हो जाएगा एन। यहाँ बात करें तो आपका इसका हो गया एन प्लस टू हो गया, इसको एन से मल्टीप्लाई किया एन स्क्वायर हो गया, इसको इससे मल्टीप्लाई किया एन आ गया, इधर एन प्लस टू आपका ऑलरेडी है, राइट। चलिए आगे बढ़ते हैं यहाँ पर, इसको इससे मल्टीप्लाई किया एन क्यूब आ गया यहाँ पर, इसको इससे मल्टीप्लाई किया यहाँ टू एन स्क्वायर आ गया आपके पास यहाँ पर, इसको इससे मल्टीप्लाई किया एन स्क्वायर आ गया आपके पास, इसको इससे मल्टीप्लाई किया टू एन आ गया। क्लियर। फाइनल आंसर क्या लेके आए हो आप यहाँ पर, समीशन ऑफ, आपको समीशन ऑफ क्या इसका निकालना है, एन क्यूब निकालना है, प्लस यहाँ पे बात करें थ्री एन स्क्वायर निकालना है, प्लस आपको क्या निकालना है टू एन निकालना है। यस, प्लस आपको क्या निकालना है टू एन निकालना है। ओके, और ये सब चीजें रफ कर देते हैं क्योंकि इसकी जरूरत हमें नहीं है। क्लियर, ये हमें निकालना है। अब ये निकालना है तो इसका तो मुझे पता है summation of n cube I know, summation of three into n square पता है, टू एन पता है, तो चलिए निकाले यहाँ पर। तो यदि मैं बात करूं यहाँ पर क्या लिखा है यहाँ पर एन।
एन प्लस वन, फिर लिखा है यहाँ पर two n plus one divided by six plus three. Oh set, ये तो एन स्क्वायर का है, तो यदि मैं बात करूँ एन क्यूब के लिए तो क्या आएगा यहाँ पर n n plus one divided by कितना टू और इसका हो गया whole square, right, plus three into अब क्या आएगा यहाँ पर n n plus one two n plus one, okay, divided by क्या आपके पास आ गया सिक्स, प्लस साइन के साथ two n n plus one और डिवाइडेड बाय कितना आ गया आपके पास यहाँ पर टू आ गया। क्लियर। तो इस तरह से ये आ गया आपका आंसर। अब यदि मैं बात करूं इसके मल्टी सॉल्यूशन के बारे में, तो अब देखिए यहाँ पर बात करें तो इसको सॉल्यूशन निकालते हैं यहाँ पर। तो देखिए मैं सॉल्यूशन निकालने जा रहा हूँ यहाँ पर, देखिए किस तरह से थोड़ा शॉर्टकट सॉल्यूशन निकालेंगे यहाँ पर। देखिए थ्री से ये काट देता हूँ यहाँ पर, थ्री से ये काटूंगा, कितनी बार आएगा थ्री टू जा सिक्स, तो यहाँ आएगा आपका टू। क्लियर। और वो टू काटे क्या? नहीं, वो टू नहीं काटते हैं। क्यों नहीं काटेंगे? देखिए यहाँ पर आपके देखिए n n plus one divide by two दिख रहा है, मुझे यहाँ पे भी n n plus one divide by two दिख रहा है, यहाँ पे भी n n plus one divide by क्या दिख रहा है, टू दिखाई दे रहा है। तो मैं चाहता हूं क्यों ना इससे कॉमन ले लिया जाए। यस, तो देखिए कॉमन लेते हैं यहाँ पर, कॉमन ले लो यहाँ पर। तो देखिए कॉमन लेने पर क्या आता है जरा देखिए यहाँ पर n n plus one divide by क्या किया मैंने टू को कॉमन लिया है, पीछे देखते कितना बचा यहाँ पर, तो यहाँ पे बच गया n n plus one divide by two बच गया। तो यहाँ पे बात करूँ तो आपके पास क्या बच गया एन एन प्लस वन और डिवाइड बाय क्या बन गया टू बन गया। फिर आपके पास आएगा प्लस साइन के साथ। यहाँ पे बात करें देखिए आपने n n plus one divide by two common लिया तो पीछे क्या बच गया टू एन प्लस वन बच गया। तो यदि मैं बात करूं यहाँ पर तो क्या बच गया यहाँ पर टू एन प्लस वन बच गया आपके पास यहाँ पर, फिर प्लस साइन लगा आपके पास यहाँ पर। देन यहाँ से n n plus one divide by two आपने फिर से कॉमन ले चुके थे यहाँ पर, तो पीछे केवल आपके पास रह गया टू। तो यदि पीछे रह गया टू तो यहाँ पे रख देते हैं टू। क्लियर, ये आपके पास आ गया। अब क्या करें, एलसीएम लेके सॉल्यूशन दे सकते हैं यहाँ पर। तो यदि मैं एलसीएम लेके सॉल्यूशन करूँ यहाँ पर तो देखिए कितना आ रहा है यहाँ पर एन एन प्लस वन और यहाँ पे divide by two as it is चला यहाँ पर। एलसीएम लिया मैंने टू लिया यहाँ पर, ऊपर बना यहाँ पर एन एन प्लस वन और यहाँ पे बन गया प्लस साइन के साथ टू और यहाँ हो गया टू एन प्लस वन और फिर उसके बाद बन गया आपका प्लस का फोर बन गया। क्लियर। और यदि मैं इसको सॉल्यूशन देखूँ यहाँ पर तो ये देखिए ये आपका मल्टीप्लाई हो जाएगा और देन आपका सब कुछ रह जाएगा। तो यहाँ पर देखिए n n plus one divide by two as it is है, ये डिवाइड का टू यहाँ पर रहेगा। इधर बात करें एन स्क्वायर हो गया प्लस यहाँ पे एन हो गया प्लस यहाँ पे टू टू जाए यहाँ पे फोर एन हो गया प्लस आपके पास कितना हो गया यहाँ पे टू हो गया प्लस आपके पास कितना हो गया फोर हो गया। क्लियर। अब जरा बात करें यहाँ पर तो देखिए क्या मिल रहा आपको यहाँ पर एन स्क्वायर मिल गया प्लस यहाँ पे फाइव एन मिल गया और फोर फाइव सिक्स मिल गया। कितना मिल गया आपको सिक्स मिल गया। और थ्री टू जा कितना होता है सिक्स होता है। तो यहाँ से एन।
यहाँ बात करें देखिए एन स्क्वायर प्लस यहाँ पे हो गया टू एन प्लस आपके पास हो गया थ्री एन प्लस आपके पास हो गया सिक्स, थ्री टू जा सिक्स और थ्री टू आर फाइव। यहाँ बात करूँ एन को कॉमन लिया तो एन प्लस क्या बन गया आपका टू रह गया, प्लस थ्री कॉमन लिया तो एन प्लस क्या रह गया आपका टू रह गया, तो एन प्लस थ्री और एन प्लस टू बन गया। तो यहाँ पे बात करें देखिए यहाँ पे एन प्लस टू और एन प्लस थ्री रह गया ना आपके पास। चलिए इसको यहाँ पे अप्लाई करते हैं। अप्लाई करें तो देखिए क्या रिजल्ट मिलता है, जरा देखिए। तो ये बना एन, एन प्लस वन और यहाँ पे देखिए इस सब का रिजल्ट क्या आता है आपके पास यहाँ पर एन प्लस टू और एन प्लस थ्री, क्लियर। और डिवाइड में देखो यहाँ पर तो टू और टू मल्टीप्लाई में हो गया और टू और टू मल्टीप्लाई में हो गया तो आपका रिजल्ट कितना आ गया यहाँ पर बात करें तो यहाँ पे आपका फोर हो गया, क्लियर। आई थिंक क्लियर समझ में आ गया होगा किस तरह से करना है। यहाँ पर बहुत ही सिंपल तरीका है। देखिए आपके पास क्या किया आपने, सबसे पहले कॉमन निकाला, कॉमन निकालने के बाद ये आपका टर्म बची, ये आपका टर्म बची और ये टर्म बच गई। अब जब आपके पास ये दोनों टर्म इसको बाहर ले लिया आपने यहाँ पर, तो पीछे आपके पास देखिए इन सबको आप क्या कर सकते हैं, एड ऑन कर सकते हैं। और जैसे ही आपने यहाँ पर एड ऑन करके यहाँ पर निकाला तो आपका रिजल्ट आपके पास मिल गया। आई थिंक क्लियर समझ में आ गया होगा किस तरह से करना है। चले नेक्स्ट क्वेश्चन के लिए, तो देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके पास ये रहा। अब इस बार देखिए क्वेश्चन का लिखा है वन थ्री इंटू आपके पास वन का स्क्वायर लिखा है, फाइव इंटू टू का स्क्वायर लिखा है, सेवन इंटू आपके पास क्या लिखा है, थ्री का स्क्वायर लिखा है, क्लियर। अच्छा देखिए यहाँ पर आपके पास क्या है, थ्री फाइव सेवन लिया आपके पास यहाँ पर, ओके। एंड देन बात करें यहाँ पर आपके पास क्या है, वन का स्क्वायर दे रखा है। यदि मैं बात करूं यहाँ पर, बात करूं यहाँ पर तो यदि मैं इसके एन टर्म की तरफ बढ़ूं, एन टर्म की तरफ बढ़ूं तो मुझे इसका एन टर्म क्या मिलता है जरा देखिए यहाँ पर। तो मैं इसके एन टर्म की बात करूं यहाँ पर तो आपको देखिए क्या मिलेगा यहाँ पर, देखिए टू एन प्लस वन और मल्टीप्लाई में बात करूं एन स्क्वायर मिलने वाला है। यस, ये मुझे मिलने वाला है इसका। सर ये कैसे गैस किया? चलिए देखिए यहाँ पे बात करते हैं पहले नंबर के ऊपर। पहला नंबर आपके पास क्या है, थ्री है, ठीक है। दूसरा नंबर आपके पास क्या है यहाँ पर, फाइव है। तीसरा नंबर आपके पास क्या है, सेवन है। पहले चीज तो ये पता चल गई मुझे यहाँ पर कि ये सारे के सारे नंबर कैसे हैं, ऑड नंबर है आपके पास यहाँ पर। फाइव के थ्री के बाद फाइव आ रहा है, फाइव के बाद यहाँ पर सेवन आ रहा है, ऑड नंबर आ गया, ऑड नंबर आ गया। इसका मतलब यहाँ पर बात करें तो देखिए इवन एन के लिए एन रखूंगा मैं यहाँ पर, तो एन क्या आ जाएगा आपके पास, ऑल नेचुरल नंबर आ जाएंगे, क्लियर। और मुझे क्या लाना है, ऑड नंबर लाना है, पहला कंसेप्ट। दूसरा यहाँ पे बात करें स्टार्टिंग क्या से, थ्री से और वन से, थ्री और वन के बीच में कॉम्बिनेशंस बनाना है। अच्छा देखिए यदि मैं यहाँ पे वन को एन स्क्वायर कर देता हूं, वन को क्या करता हूं, एन स्क्वायर कर देता हूं, तो मुझे थ्री बनाना है। क्या बनाना है, मुझे थ्री बनाना है। तो देखिए मुझे वन से क्या करना है, थ्री बनाना है। तो थ्री कैसे बनाया जा सकता है, एक तो मैं करूं यहां पर वन इंटू थ्री तो ये हो जाएगा आपका थ्री, क्लियर। लेकिन नेक्स्ट यहां पर आपका नंबर जा रहा है टू और टू से मुझे फाइव बनाना है, तो टू से फाइव बनाने का तरीका इज इम्पॉसिबल। यहां पर बात करें तो यहां से टू इंटू फाइव तो कर नहीं सकता, यस।
टू इंटू आपका थ्री तो कर नहीं सकता, टू थ्री सिक्स होता है, यहाँ पर फाइव करेंगे तो भी प्रॉब्लम ही है यहाँ पर। तो एक काम करते हैं, यहाँ पर इस टू से मुझे फाइव बनाना है यहाँ पर, तो फाइव बनाने का क्या तरीका हो सकता है? तो एक तरीका है यहाँ पर टू इंटू टू करूं और प्लस वन कर देता हूं, टू इंटू टू करूं और प्लस वन कर देता हूं, तो मेरे पास क्या आ जाएगा यहाँ पर फाइव आ जाएगा। देन नेक्स्ट मुझे क्या बनाना है यहाँ पर बात करें, मुझे सेवन बनाना है, किसकी हेल्प से? थ्री की हेल्प से, क्योंकि देखिए ये दोनों आपस में एक पेयर है, ये दोनों एक आपस में पेयर है, ये दोनों आपस में क्या है, एक पेयर है। यदि मुझे थ्री से सेवन बनाना है तो देखिए क्या ये टेक्निक काम करती है। देखिए क्या कर रहा है, ये जो टू है इसको फिक्स कर देते हैं, इस टू को वेरिएबल बना लेते हैं यहाँ पर। तो देखिए क्या आ रहा है, two into three plus one, three two जा कितना हो गया यहाँ पर, सिक्स हो गया, सिक्स प्लस वन कितना हो गया, सेवन हो गया। यस, ये टेक्निक काम कर गई। तो क्या ऊपर के लिए भी काम करेगी? बिल्कुल काम करेगी। यहां पर देखिए टू इंटू वन करते हैं फिर प्लस वन करते हैं, तो टू वन या टू हो गया टू, और टू प्लस वन हो गया आपका थ्री। तो ये टेक्निक यहाँ पे आपके पास क्या कर रही है, काम कर रही है। इसका मतलब ये आपको सॉल्यूशन देगी। अब इसलिए मैंने यहां पर क्या सोचा, यहां पर two n plus one plus n square कर दिया है, मल्टीप्लाई एन स्क्वायर कर दिया जाए तो रिजल्ट आपका मिल जाएगा। क्लियर। अब यहां पर देखिए कैसे रिजल्ट निकालना है, जरा देखते हैं यहां पर। ओके, तो यहां पर बात करें तो सबसे पहले हमने क्या निकाला, इसका एन टर्म निकाल दिया। अब मुझे यहां पे क्या करना है, समीशन करना है, किसका, एस एन करना है, एन इज इक्वल टू कहां से वन टू एन तक करना है, और एस एन की वैल्यू मतलब एन की वैल्यू की बात करें, समीशन ऑफ यहां पर बात करें n is equal to one to n, और यहां पे क्या लिखेंगे एन स्क्वायर, और फिर क्या लिखेंगे टू एन प्लस वन कर देंगे। क्लियर। और यदि मैं इसको और सॉल्यूशन निकालूं तो यहाँ पर क्या आएगा, टू एन क्यूब आ जाएगा यहाँ पर, और फिर प्लस साइन के साथ यहाँ पर हो जाएगा एन स्क्वायर हो जाएगा। क्लियर। और समीशन तो आगे है ही है हमारे पास। यस, ये इससे मल्टीप्लाई होगा टू एन क्यूब और उसके बाद एन स्क्वायर। क्लियर। अच्छा देखिए एन क्यूब की बात करूं यहाँ पर तो एन क्यूब का रिजल्ट कितना होता है जरा बात करें तो ये होता टू ब्रैकेट क्लोज, यहाँ पर आएगा n n plus one divide by two का होल स्क्वायर प्लस साइन के साथ यहाँ बात करें एन एन प्लस वन, फिर क्या आएगा two n plus one divide by आपका क्या होगा यहाँ पर सिक्स। क्लियर, ये आपका रिजल्ट आएगा। अब बात करें क्या करने वाला है हम यहाँ पर, एक काम करते हैं यहाँ पर देखिए n n plus one divide by two यहाँ पर भी दिख रहा है, n n plus one divide by two यहाँ पर भी दिखेगा, थ्री टू या सिक्स है ना, तो यहाँ पर आपका टू यहाँ पर भी दिखेगा। तो बाहर निकालो, यस बाहर निकालो, तो बाहर निकालो तो यहाँ पर देखिए n n plus one divide by आपका टू यहाँ पर मुझे बाहर दिख गया। अंदर की जब बात करें तो यहाँ पे आपको मिल गया टू और यहाँ पे मिल गया एन एन प्लस वन और डिवाइडेड बाय आपके पास यहाँ रह गया टू, फिर आपके पास रह गया प्लस वन और यहाँ पे आपके पास रह गया टू एन प्लस वन, कितना रह गया आपके पास यहाँ पर टू एन प्लस वन और डिवाइडेड बाय आपके पास क्या रह गया थ्री, ये रह गया आपके पास यहाँ पर।
क्लियर। अब क्या करें, यहाँ पर इसको एलसीएम लेते हैं, सॉल्व करते हैं और रिजल्ट निकालते हैं। तो देखिए यदि मैं इसको एलसीएम लेके सॉल्व करके रिजल्ट निकालूं यहाँ पर, तो देखिए क्या रिजल्ट बन रहा है, जरा देखिए। तो यहाँ पर देखिए इन दोनों को मल्टीप्लाई किया तो ये हो गया टू एन स्क्वायर और ये हो गया टू एन। तो यहाँ पर आपके पास देखिए, यहाँ पर आपने क्या किया, एन एन प्लस वन और डिवाइडेड बाय आपके पास क्या निकाला, टू को कॉमन निकाल दिया है। पीछे की बात करूँ आपके पास देखिए, तो पीछे आपके पास रह गया टू एन स्क्वायर प्लस यहाँ पे रह गया टू एन डिवाइडेड बाय आपके पास कितना हो गया यहाँ पर टू। क्लियर। प्लस साइन के साथ बात करें यहाँ पर two n plus one divide by three, तो ये हो गया two n plus one divided by three. Clear, okay. अब क्या करें, एलसीएम लेते हैं, सॉल्यूशन निकाल देते हैं। तो देखिए एलसीएम लेके सॉल्यूशन निकालूं यहाँ पर, तो देखिए एन एन प्लस वन और डिवाइडेड बाय आपका टू तो यही है, और यहाँ पे हो गया थ्री टू जा कितना हो गया सिक्स हो गया यहाँ पर, और थ्री मल्टीप्लाई होगा थ्री सिक्स जा, और थ्री यहाँ पर होगा थ्री मल्टीप्लाई होगा थ्री टू जा हो गया सिक्स, तो ये हो गया आपका यहाँ पर सिक्स एन स्क्वायर प्लस यहाँ पे हो गया सिक्स एन प्लस यहाँ पे टू टू जा आपके पास हो गया फोर एन, फिर आपके पास हो गया प्लस का टू हो गया। क्लियर। आप देखिए यहाँ पर देखिए six n square six plus two, यहाँ पे बात करें फोर हो गया टेन और टू आपके पास है ही है, तो यहाँ पे कितना बना सिक्स एन स्क्वायर प्लस का टेन एन प्लस का टू हो गया। क्लियर। कॉमन निकाला जा सकता है, यस टू को निकाल सकते हैं। तो टू को कॉमन निकाला तो कितना बच गया यहाँ पर थ्री एन स्क्वायर प्लस यहाँ पे हो गया फाइव एन प्लस वन, ये रह गया थ्री टू जा सिक्स, टू फाइव जा टेन और टू वन जा टू, और ये देखिए ये टू से ये सिक्स भी आप कैंसिल आउट कर सकते हैं, और तो ये कैंसिल आउट हम बाद में कर देंगे, वैसे तो अभी मैं यहाँ पे इस टू को कैंसिल आउट कर देता हूँ। ओके, आ, इसका कुछ कर सकते हैं बिल्कुल। देखिए थ्री इंटू वन हो गया यहाँ पर थ्री, थ्री के मुझे फैक्टर करना है कि फाइव आ जाए, थ्री के फैक्टर करना है तो फाइव आ जाए, ऐसा आपके पास यहाँ पर, ऐसा आपके पास यहाँ पर आ, नहीं है आपके पास यहाँ पर, तो एक काम कर सकते हैं यहाँ पर इसको यहीं पे सॉल्यूशन दे सकते हैं। और देखिए क्या सॉल्यूशन आएगा यहाँ पर मैं बात करूँ, एक काम करते हैं इसको थोड़ा सा साइड में कर लेते हैं। ओके, मैंने बाहर निकाला यहाँ पर देखिए एन एन प्लस वन आपके पास आ गया और डिवाइड में थ्री, यहाँ पर देखिए टू और ये सिक्स कैंसिल आउट हुआ था, तो टू और ये थ्री, थ्री टू जा सिक्स, तो ये हो गया आपका सिक्स। पीछे क्या रह गया यहाँ पर बात करें ऊपर की तरफ, तो देखिए आपने क्या किया यहाँ पर ये सिक्स आपके पास रह गया था थ्री, तो ये हो गया थ्री एन स्क्वायर। फिर उसके बाद देखिए यहाँ पर आपके पास कितना फाइव एन प्लस कितना आ गया वन, ये आपके पास क्या हो गया रिजल्ट आ गया। आई थिंक क्लियर समझ में आ गया होगा किस तरह से करना है। ओके, तो इस तरह से आप क्या कर सकते हैं अपना रिजल्ट निकाल सकते हैं। क्लियर। बड़े नेक्स्ट के लिए देखिए, नेक्स्ट के लिए बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्या कह रहा है यहाँ पे क्वेश्चन, चलो देखिए यहाँ पर इसके अगले क्वेश्चन के ऊपर देखिए अगला क्या कह रहा है one upon one into two.
One upon two into three, one upon three into four, इस तरह से आपके पास नंबर दे रखे हैं। अब यहाँ पर मैं बात करूँ, देखिए आपके पास वन टू थ्री आपके पास इस तरह से दे रखे हैं, आ, लेकिन बात की जाए आपके पास ये आपके पास क्या है वन अपॉन के अंदर है, और हमने वन अपॉन के अंदर के बारे में कभी भी बात नहीं की है। हमने जब भी बात की है हमने सिंपल के बारे में बात की है, सिंपल से नंबर्स होते हैं उनके बारे में बात की थी, हमने वन अपॉन के बारे में कभी बात नहीं की है यहाँ पर। तो यदि वन अपॉन के अंदर आ जाए तो आप कैसे करेंगे यहाँ पर, जरा उसको देख लेते हैं यहाँ पर। तो यदि ये आगे बढ़ाऊं यहाँ पर और इसकी मैं बात करूं कि यदि मैं इसकी एन टर्म लिखूं तो कैसे लिख पाऊंगा। यदि मैं इसकी एन टर्म लिखना चाहूँ तो ये लिखूंगा वन अपॉन, यहाँ लिखूंगा एन और यहाँ पे लिखूंगा एन प्लस वन। ओके, यही लिख पाऊंगा, one upon one n plus one ही लिख पाऊंगा, इसके अलावा और कुछ नहीं कर सकता। अब जरा देखिए यहाँ पर बात करते हैं कि यदि मेरे पास ये है, यदि मेरे पास क्या है ये है, तो इसका कैसे निकाला जा सकता है यहाँ पर। तो मैं बात करूंगा किसके बारे में, summation of n is equal to one to n, और किसके बारे में, एस एन के बारे में। और यदि मैं बात करूँ समीशन ऑफ, यदि मैं बात करूँ n is equal to one to n, और क्या आएगा one upon n n plus one आ जाएगा। क्लियर। अच्छा ये one upon n n plus one है, क्या इसको हम चेंज कर सकते हैं? बिल्कुल चेंज कर सकते हैं। और देखिए चेंज करने के बाद ये क्या बन सकता है यहाँ पर, तो एक काम कर सकता हूँ, देखिए इसको वन अपॉन एन और यहाँ पे बात करें तो देखिए क्या लिखा जा सकता है, minus one upon n plus one लिखा जा सकता है क्या नहीं लिखा जा सकता? ये दिमाग में कैसा आया जरा देखिए, ये हमारे पास एलसीएम है, ये हमारे पास क्या है, एलसीएम है, और ये एलसीएम है तो क्या एलसीएम का फॉर्मेट ये लिखा जा सकता है? देखिए यदि मैं उसको सॉल्व करके देखूं यहाँ पर, यदि मैं देखिए पहले प्लस कर देता हूँ, पहले प्लस कर दूं तो देखिए क्या आएगा, एन एन प्लस वन आएगा, दोनों का एलसीएम आएगा n n plus one. Clear, n से एन कैंसिल आउट तो हो जाएगा एन प्लस वन हो जाएगा, फिर मैंने प्लस लगाया, फिर एन प्लस वन से एन प्लस वन कट गया, फिर बच गया एन। तो ये तो मुझे दे दिया यहाँ पर टू एन प्लस वन दे दिया और डिवाइड में एन एन प्लस वन बच गया। और जबकि मुझे ये टू एन चाहिए ही नहीं, मुझे इस टू एन को क्या करना है, हटाना है। तो इस टू एन को हटाना है तो एक काम करते हैं, यहाँ पे मैं माइनस लगा लेता हूँ। यदि यहाँ पे माइनस हो जाता है तो ये क्या करेगा, एन से एन कैंसिल आउट हो जाएगा, पीछे आपका क्या रहेगा, वन ही दिखाई देगा। क्लियर। तो कुल मिला के मैं बात करूं यहाँ पर, तो यदि मुझे ये लेके आना था तो मैं क्या करूंगा, यहाँ पर इस माइनस को हटाना पड़ेगा, प्लस को हटाना पड़ेगा और इसकी जगह क्या करना पड़ेगा, माइनस लगाना पड़ेगा। क्लियर। अब जब मैंने माइनस इसमें लगा ही दिया है तो अब देखिए क्या रिजल्ट मिलता है यहाँ पर, और मुझे इसका सम करना है तो मैं समीशन ऑफ यहाँ पे लगाऊंगा n is equal to one two कहाँ लगाऊंगा, यहाँ पर एन लगाऊंगा। क्लियर, ओके। अब देखिए यदि मैं यहाँ पे एन की वैल्यू वन रखता हूँ, टू रखता हूँ, थ्री रखता हूँ, फोर रखता हूँ, तो देखिए क्या रिजल्ट मिलता है। यस, जरा देखिए यहाँ पर यदि मैं वन रखता हूँ तो ये आएगा वन, वन अपॉन वन आएगा, देन माइनस साइन के साथ वन अपॉन क्या आएगा, टू आएगा।
क्लियर, यही आने वाला है। यदि मैं इसकी इसकी बात करूं यहाँ पर n is equal to one रखने पर तो ये आएगा one upon one minus one upon two आएगा। क्लियर, चलिए आगे रखते हैं, यहाँ पर प्लस साइन लगेगा बीच में क्योंकि आप सम की बात कर रहे हैं तो प्लस तो लगना ही लगना है। देन आगे बढ़े n is equal to two की तरफ, देखिए n is equal to two की तरफ बढ़े तो n is equal to two आएगा, टू प्लस वन कितना हो जाएगा, थ्री हो जाएगा, तो ये हो जाएगा वन अपॉन टू आ जाएगा, देन माइनस वन अपॉन क्या आ जाएगा, थ्री आ जाएगा। डन इट। चलिए आगे रखते हैं, यहाँ पर n is equal to three रखते हैं, थ्री रखे हैं तो यहाँ पे प्लस साइन के साथ वन अपॉन थ्री आएगा और माइनस साइन के साथ वन अपॉन क्या आएगा, फोर आएगा। क्लियर, चलिए आगे बढ़ते हैं, आगे बढ़ते रहते हैं, बढ़ते रहते हैं, बढ़ते रहते हैं। यहाँ पे आएगा वन अपॉन एन आ जाएगा, माइनस साइन के साथ वन अपॉन क्या आएगा, एन प्लस वन आ जाएगा। क्लियर, लेकिन एक टर्म यदि मैं पीछे रख के देखूं तभी मुझे सारी चीजें क्लियर होगी। तो एक काम करते हैं, एक टर्म थोड़ा सा पीछे रखते हैं। पीछे रखने वाला क्या रखा है, एन माइनस वन, इधर रखा एन माइनस वन और यहाँ पे माइनस आ गया वन अपॉन एन आ गया। यस, यदि मैं यहाँ पे रखता हूँ एन नहीं रख के एन माइनस वन रखता हूँ तो एन माइनस वन इसके अंदर रखा तो एन माइनस वन हो गया, एन माइनस वन और plus one, plus one minus one zero, तो एन हो गया आपके पास यहाँ पर। और यदि मैं एन रखता हूँ यहाँ पर तो देखिए प्लस वन अपॉन क्या आया, एन आ गया यहाँ पर, माइनस साइन के साथ आ गया one upon n plus one आ गया। क्लियर, ये हमारे पास क्या बन गई, एक सीरीज बन गई। अब इस सीरीज को जरा गौर से देखिए, यहाँ पर सारी चीजें एक दूसरे से कैंसिल आउट हो रही है, सारी चीजें सिवाय दो को। यस, ये दोनों आपस में कैंसिल आउट, ये दोनों आपस में कैंसिल आउट, इसके आगे वाला कैंसिल आउट इससे। क्लियर, अच्छा देखिए यहाँ पे बात करते हैं तो इसके आगे वाला ये कैंसिल आउट हो जाएगा, ये लास्ट में जाते जाते ये भी कैंसिल आउट हो जाएगा और ये और इसके आगे वाला भी कैंसिल आउट हो जाएगा। क्लियर, फाइनली क्या बचा आपके पास यहाँ पर बात करें, यदि मैं इसका सम की रिजल्ट देखूं यहाँ पर तो सम का जो फाइनली रिजल्ट बना है, मतलब मैं बात करूं यहाँ पर एस एन के बारे में, एस एन का ही तो सम निकालना है, समेशन ऑफ एस एन के बारे में बात करूं तो पीछे क्या बच गया आपके पास, देखिए वन अपॉन वन मतलब वन बच गया, और उस तरफ चले तो माइनस साइन के साथ, माइनस साइन के साथ one upon n plus one बच गया, one upon n plus one बच गया, ये आपके पास बच गया। और इसका रिजल्ट निकालें, देखिए एन प्लस वन ऊपर गया, माइनस वन क्या कैंसिल आउट किया, तो देखिए फाइनली यदि मैं रिजल्ट के बारे में बात करूं तो देखिए ये हमारे पास आ गया एलसीएम एन प्लस वन आ गया, एन प्लस वन ऊपर गया, माइनस का one plus one minus one cancel out, n बच गया, तो यहां पर आपके पास आ गया एन, तो आपके पास रिजल्ट क्या आया, n upon n plus one आ गया। क्लियर समझ आ गया यहाँ पर किस तरह से करना है, बहुत ही सिंपल क्वेश्चन था यहाँ पर, ना ही ज्यादा हमें इस कैलकुलेशन की जरूरत पड़ी, सिंपल तरीके से क्या हो गया आपका रिजल्ट मिल गया। क्लियर, चले नेक्स्ट के ऊपर, देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कह रहा है, यहाँ पर बात करें तो नेक्स्ट क्वेश्चन आपके पास ये रहा। देखिए यहाँ पर तो क्या लिखा है यहाँ पर क्वेश्चन नंबर फाइव यहाँ लिखा है, फाइव का स्क्वायर, सिक्स का स्क्वायर, सेवन का स्क्वायर एंड एंड ऑन कहाँ जाना है, यहाँ पर ट्वेंटी के स्क्वायर तक जाना है, इसका हमें क्या करना है, सम निकालना है। क्लियर, अच्छा देखिए यदि मैं बात करूं यहां तक का ही मुझे क्या निकालना है, सम निकालना है, केवल और केवल कहां तक निकालना है, ट्वेंटी तक का ही सम निकालना है। क्लियर, तो ये क्वेश्चन यहां तक आगे पास एन तक होता तो क्या करता है यहाँ पर, तो एन टर्म तक का निकालता। तो एक काम करते हैं, पहले ये मान लेते हैं कि ये क्या है आपके पास यहाँ पर एन टर्म तक है।
तभी हम इसका क्या बनाएंगे, एक सम का एक फॉर्मूला बना देंगे। उस सम के फॉर्मूले में n is equal to मैं ट्वेंटी रख दूंगा तो मेरा रिजल्ट यहाँ पे मिल जाएगा। तो कुल मिला के यहाँ पे बात करें तो ये मैं अज्यूम कर लेता हूं कि ये कहां तक है, n टर्म तक है, और यदि ये nth टर्म तक है तो इसका nth जो टर्म होगा वो क्या होगा। यस, इसका जो nth टर्म होगा वो क्या होगा, जरा बात करते हैं यहाँ पर। तो ये है n प्लस फोर का होल स्क्वायर होगा। क्या होगा, n प्लस फोर का होल स्क्वायर होगा। क्यों हुआ, देखिए फिर से बात करते हैं यहाँ पर। देखिए यदि मेरे को फाइव लेके आना है तो फाइव किस कंडीशन में लाया जा सकता है, फाइव को वन प्लस यहाँ पे फोर करूँ तो मुझे मिल सकता है। यदि मैं बात करूँ यहाँ पे फाइव लेके आना है तो टू प्लस थ्री करता हूँ तब फाइव आ जाएगा। क्लियर, ये दो कंडीशन है आपके पास यहाँ पर। अच्छा देखिए बात करें मुझे यहाँ पर सिक्स को लेके आना है, सिक्स को लाने के तरीके क्या है, फाइव प्लस वन करूँ तो आ जाएगा। देन मैं बात करूँ यहाँ पर, देखिए फाइव प्लस वन करूँ तो आ जाएगा यहाँ पर। यदि मैं बात करूं यहां पर आपको सिक्स लेके आना है तो मैं क्या करूं, फोर प्लस टू करता हूं तब भी आ जाएगा यहां पर। यस, यदि मैं बात करूं मुझे सिक्स लेके आना है तो यहां पर थ्री प्लस थ्री करूं तब भी क्या आएगा, सिक्स आएगा। क्लियर, तो एक तो यहां पर देखिए ये टू से स्टार्ट हो रहा है, ये थ्री से स्टार्ट हो रहा है। यस, यहां पे यदि मैं देखूं तो थ्री और थ्री कॉमन है, बट यहां पे क्या आ रहा है, ये थ्री आ रहा है और यहां पे क्या आ रहा है, टू आ रहा है। लेकिन हमारी जो सीक्वेंस स्टार्ट होती है वो कहां से होती है, वन से स्टार्ट होती है। तो ये तो कैंसिल हो गया, ये भी कैंसिल हो गया और ये भी कैंसिल हो गया। बात करते हैं नेक्स्ट के लिए। देखिए ये है वन प्लस फोर और यहाँ है one plus five, one plus four और वन प्लस फाइव। सर ये वन वन तो दिख रहा है लेकिन फाइव और फोर आ रहा है, तो ये फाइव और फोर से सीरीज स्टार्ट करेंगे नहीं। देखिए यहां पे लिखा है फोर प्लस टू, तो क्या इन दोनों का कॉम्बिनेशन बनाया जा सकता है? बिल्कुल बनाया जा सकता है। फोर को फिक्स कर देता है, फोर को फिक्स कर देता है, वन प्लस टू, वन और टू रख देता है। तो इसलिए यहां पर मैंने क्या किया, ये डिसाइड किया एन प्लस फोर का होल स्क्वायर कर दी जाए तो आपके पास इसका एन टर्म मिल जाएगा। अब आपने ये किया, अब आगे बढ़ते हैं। यहाँ पर मैं निकालूंगा summation of S N, N is equal to कहां से करूंगा, वन टू एन कर देता हूं, तो मुझे क्या मिलेगा यहां पर देखिए इस तरफ मैं बात करूं तो आपको समीशन ऑफ यहां पर मिल जाएगा एन प्लस फोर का होल स्क्वायर चाहिए आपको, n is equal to one to बात करें यहां पर एन के लिए। और यदि मैं इसकी बात करूं तो इसको ओपन करना पड़ेगा, ओपन से ही आपका रिजल्ट मिल पाएगा। तो यदि इसको ओपन करते हैं यहां पर तो आपके पास क्या मिलेगा, यहां पर आपको एन स्क्वायर मिलेगा, फिर आपके पास फोर टू जा क्या मिलेगा, यहाँ पर एट मिलेगा और यहाँ पे एन मिलेगा, प्लस यहाँ पे फोर फोर जा कितना मिलेगा, सिक्सटी मिल जाएगा। ये मिलेगा आपको यहाँ पर। और यहाँ पर क्या करना है, मुझे इसका सम करना है, n is equal to one to कहाँ करना है, एन तक करना है। अब मैं फाइनली आ जाता हूं किसके ऊपर, n is equal to कितने ऊपर, ट्वेंटी के ऊपर, क्योंकि मुझे ट्वेंटी तक का ही सम करना है। मुझे क्या करना है, ट्वेंटी तक का ही सम करना है। और देखिए यहां पर एक और चीज है, ये 20 आपके पास पोजीशन नहीं है, ये 20 आपका पोजीशन नंबर नहीं है, ये 20 क्या है, इसकी वैल्यू है। तो यहां पर n is equal to twenty गलत है। ये जो मैंने लिखा था ना आपके पास यहां पर n is equal to twenty, it's a wrong, because ये 20 इसकी पोजीशन नहीं है, ये 20 उस पोजीशन के ऊपर नंबर है। तो पोजीशन हमें खुद को निकालनी होगी, और पोजीशन कैसे निकालेंगे, देखिए यहां पर आपके पास है, यहां पर n प्लस फोर का होल स्क्वायर है और यहां पे मुझे 20 बनाना है, तो n is equal to मैं कितना रखूं यहां पर, n is equal to sixteen रखूंगा, तब ये कुल मिला के क्या हो जाएगा, 20 हो जाएगा, 20 का क्या हो जाएगा, स्क्वायर हो जाएगा। तो इसलिए यहां पर n is equal to क्या रखना पड़ेगा, 16 रखना पड़ेगा। क्लियर। तो एक चीज मुझे दिमाग में आ गई कि ये कहां तक सम होने वाला है, n is equal to sixteen तक होने वाला है, n is equal to one two आपके पास क्या होगा, 16 तक का सम होगा, राइट। अच्छा देखिए यहां पे इसको ओपन भी करना है, इसको ओपन करें समीशन को, तो देखिए क्या रिजल्ट मिलता है। यहाँ पर n, n प्लस वन मिलेगा आपको यहाँ पर, फिर मिलेगा टू एन प्लस वन मिलेगा आपको यहाँ पर, डिवाइड में सिक्स भी मिलेगा, फिर प्लस साइन के साथ आपको एट इंटू एन करना है, तो एन के लिए n n plus one divided by आपका क्या गया यहाँ पर टू हो गया, प्लस आपके पास क्या हो गया, सिक्सटीन हो गया। क्लियर। आप क्या करें, इस सिक्सटीन को उठा के सब में रख दीजिए, क्योंकि ये तो सम है हमारा, यही तो सम है हमारा, और यही सम है, तो n is equal to sixteen रखते हैं यहाँ पर। तो n is equal to क्या रख रहा हूँ, सिक्सटीन रख रहा हूँ, सिक्सटीन यहाँ पे हो गया सिक्सटीन प्लस वन, यहाँ पे बात करें sixteen into two, sixteen into two plus one हो गया आपके पास यहाँ पर, डिवाइड में कितना आ गया पास आ गया सिक्स, फिर प्लस फिर एट, फिर आपके पास आ गया सिक्सटीन, और ये हो गया sixteen plus one divided by two into plus sign के साथ आपके पास बात करें यहाँ पर, ओके, और प्लस साइन के साथ क्या हो गया, सिक्सटीन हो गया। क्लियर। कॉमन क्या दिख रहा है यहाँ पर, ये सिक्सटीन दिख रहा है, ये सिक्सटीन दिख रहा है, ये सिक्सटीन दिख रहा है, कॉमन निकाल दिया। देन आपके पास बात करूं यहाँ पर तो कुछ कैंसिल आउट हो रहा है, बिल्कुल कैंसिल आउट हो रहा है। देखिए ये कैंसिल आउट करूँ, देखिए टू वन जा टू, टू फोर जा आपके पास क्या हो गया, एट हो गया यहाँ पर, ये हो गया आपका कैंसिल आउट, पहली चीज तो। आ, दूसरी चीज यहाँ पे कुछ कैंसिल आउट हो रहा है, देखिए सिक्सटीन प्लस वन हो गया सेवनटीन, ये तो कैंसिल आउट होगा। सिक्सटीन टू जा कितना हो गया यहाँ पर बात करें तो ये हो गया thirty two, thirty two plus one हो गया थर्टी थ्री, और थर्टी थ्री डिवाइड बाय सिक्स, देखिए यहाँ पर हो गया थर्टी थ्री डिवाइड बाय क्या हो गया आपका सिक्स हो गया। Clear, thirty three divide by six हो गया। और इसको कैंसिल आउट कर देखिए थ्री वन जा थ्री, थ्री वन जा थ्री, थ्री टू जा आपका क्या हो गया यहाँ पर सिक्स, तो इलेवन अपॉइंट टू कितना हो गया यहाँ पर टू हो गया। तो देखिए रिजल्ट क्या बना जरा देखिए यहाँ पर, एक तो पहले आपने सिक्सटीन को कॉमन निकाल देना है, दूसरा यहाँ पर बात करें सिक्सटीन प्लस वन कितना हो गया यहाँ पर सेवनटीन हो गया, ये हो गया सेवनटीन, मल्टीप्लाई इलेवन बच गया आपके पास, नीचे कितना बचा यहाँ पर थ्री, थ्री वन जा, यहाँ पर देखिए यदि मैं बात करूँ यहाँ पर हमने थोड़ी सी कैलकुलेशन की थी।
ओके, यहाँ पे कैंसिल आउट की थी इलेवन वन जा इलेवन, और यहाँ पर थ्री वन जा थ्री, थ्री वन जा थ्री, थ्री टू जा सिक्स, मतलब टू हो गया। तो यहाँ पर कितना आया, ये टू आ गया। क्लियर। उसके बाद क्या करें, प्लस के साथ बात करूं, प्लस के साथ यहाँ पर बात करें four into, yes four into sixteen plus one कितना हो गया, सेवनटीन, तो ये हो गया सेवनटीन डिवाइड बाय आपके पास क्या चल रहा है, टू चल रहा है क्या, नहीं चल रहा है। प्लस यहाँ पे बात करें कितना है, वन है। क्लियर, ये रिजल्ट निकला आपके पास। अच्छा देखिए यहाँ पर बात करें, आपने जब यहाँ पे समेशन ऑफ यहाँ पर सिक्सटीन किया था, यस ये आपके पास क्या आएगा, समेशन ऑफ सिक्सटीन किया था, तो यहाँ पर आपके पास एक एन भी तो आएगा, एन मतलब आपके पास क्या आएगा, सिक्सटीन भी तो आएगा, तो इसका मतलब यहाँ पर आपके पास क्या आएगा, मल्टीप्लाई में एक सिक्सटीन भी तो आएगा। यस यहाँ पे मल्टीप्लाई में क्या आएगा, एक सिक्सटीन भी आएगा। अच्छा देखिए यहाँ पर अब बात करें तो यहाँ पर एक और, यहाँ पर आपके पास क्या आएगा, सिक्सटीन भी आएगा। क्लियर, यहाँ पर आपके पास क्या आएगा, एक और सिक्स भी आएगा, तो ये हो गया सिक्सटीन। कुल मिला के बात करें ये आने वाला है आपका। ओके अब क्या करें, आ, थोड़ा कैंसिल आउट नहीं हो रहा है तो सॉल्यूशन फाइनली निकालना ही पड़ेगा, तो मैं मल्टीप्लाई करवा देता हूँ फिर से। देखिए सिक्सटीन को थोड़ी कैलकुलेशन को वापस कर लेते हैं, ये हो गया सेवनटीन इंटू बात करूँ यहाँ पर सिक्सटीन इंटू कितना हो गया, इलेवन डिवाइड बाय टू हो गया, प्लस यहाँ पर कितना सेवनटीन इंटू सिक्सटीन इंटू कितना हो गया, फोर हो गया, प्लस यहाँ पर बात करें सिक्सटीन इंटू कितना हो गया, सिक्सटीन हो गया। क्लियर, ये आपके पास आया है यहाँ पर, यहाँ आपके पास आया है यहाँ पर। क्लियर, तो अब देखिए यहाँ पे बात करें तो यहाँ पर देखिए आपके पास ये देखिए टू वन जा टू हो गया और ये टू एट जा कितना हो गया, सिक्सटीन हो गया। क्लियर, ये टू एट जा कितना हो गया, सिक्सटीन हो गया आपके पास यहाँ पर। अच्छा देखिए यहाँ पर मैं यहाँ पे बात करूं, इस पूरे की जो कैलकुलेशन निकल के आई है वो क्या निकल के आई है, जरा बात करें टू एट फोर जीरो आपके पास यहाँ पर इसके क्या निकल के आई है, कैलकुलेशन निकल के आई है। इसका मतलब क्या हुआ, जरा देखिए यहाँ पर, यहाँ पे बात करूं, देखिए यहाँ पे फाइव का स्क्वायर प्लस आपके पास बात करें सिक्स का स्क्वायर प्लस यहाँ बात करूं सेवन का स्क्वायर, यस प्लस बात करूं आपके पास कितना हो गया सेवन का स्क्वायर, प्लस यहाँ पे बात करें एट का स्क्वायर इज इक्वल टू मैं बात करूं किसका स्क्वायर, ट्वेंटी तक का स्क्वायर देखेंगे आप यहाँ पर, तो इसका जो आपका रिजल्ट निकल के आएगा वो टू एट का आएगा, फोर जीरो आएगा आपके पास। क्लियर, ये आपका क्या आएगा, इसका रिजल्ट आने वाला है। आई थिंक क्लियर समझ में आ गया होगा किस तरह से करना है। ओके, तो फिर अब मिलेंगे हमारे अगले वीडियो के अंदर, जहां पे क्या करेंगे इससे रिलेटेड और भी क्वेश्चंस हमारे पास बाकी है, उन सभी क्वेश्चन को हम देखने वाले हैं। क्लियर कि देखिए क्या रिजल्ट निकलता है, किस तरह से हमें स्पेशल सीरीज देखने को मिलती है, ये सारी चीजें हम देखने वाले हैं। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के अंदर, टिल then good bye.